चलिए दोस्तों बात करने वाले हैं IT sector की दिग्गज कंपनी WIPRO कंपनी के बारे में। दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि 2021 काफ़ी अच्छा खासा रहा, मल्टी बैगर रिटर्न बनते हुए नजर आए और अब 2022 के अंदर कितना बड़ा धमाका ये कंपनी करती हुई नजर आ सकती है। अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस का डेटाबेस उठाकर देखेंगे तो कंपनी की परफॉर्मेंस के अंदर आपको काफ़ी कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि कंपनी के अंदर रिटर्न तो हम लोग को अच्छे खासे देखने को मिले ही हैं, साथ ही में ये कंपनी बराबर डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती हुई चली आई है। तो एक और बड़ा धमाका हमें डिविडेंड के रिगार्डिंग देखने को मिल रहा है और अभी ये कंपनी डिविडेंड देने वाली है। तो डिविडेंड जब ये कंपनी ऐलान करती है कि डिविडेंड प्रोवाइड कराएगी तो कहीं ना कहीं शेयर के अंदर खरीदारी बढ़ती है और शेयर का प्राइस हम लोग को बहुत तेज़ी के साथ में ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आता है। तो तैयारी आपको करके चलनी है कि बाजार के अंदर जो हलचल इस समय देखने को मिल रही है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ से Q3 का सेशन स्टार्ट होने वाला है। काफ़ी सारी कंपनियां अपने रिजल्ट अनाउंस करेंगी और काफ़ी सारी कंपनियां डिविडेंड भी देने वाली हैं। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे WIPRO कंपनी के अंदर जो महत्वपूर्ण डेट निकल कर आई है। दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि ये कंपनी अपने Q3 के रिजल्ट डिक्लेयर करने वाली है जनवरी के महीने में और साथ ही में ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड भी प्रोवाइड कराएगी। तो यहाँ पे बोर्ड मीटिंग होनी है 11-12 जनवरी के आसपास बोर्ड मीटिंग हो सकती है और इस दिन ये कंपनी अपने क्वार्टर थर्ड के नंबर भी डिक्लेयर करने वाली है और साथ ही में स्टेटमेंट भी आ चुका है कि ये कंपनी 2021-22 के लिए इंतरिम डिविडेंड का भी ऐलान करने वाली है। तो दोस्तों छह सौ सत्तानवे रुपये के आसपास इस समय स्टॉक की क्लोजिंग दिखाई दे रही है और सात सौ दो रुपये तक के लेवल आपको हाल फिलहाल में देखने को मिले। आपको बताना चाहूँगा कि पिछले एक महीने के अंदर लगातार तेजी का रुझान इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है, लगातार खरीदारी चल रही है। इसी तरीके से छः महीने की बात करते हैं तो आउटलुक आपको कंपनी के अंदर पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। ओवरऑल हाई की बात करते हैं तो सात सौ तीस रुपये से ऊपर के लेवल इसी स्टॉक के अंदर बनते हुए नजर आए थे। तो बहुत जल्द ये लेवल ब्रेक होने वाले हैं और एक नया रिकॉर्ड हमें इस कंपनी के अंदर आगे देखने को मिल सकता है। इसी तरीके से अगर एक साल का आउटलुक देखें तो 82% से ज़्यादा का मूवमेंट आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुका है। पाँच साल की बात करते हैं तो लगातार तेजी का रुझान बना हुआ है, दो सौ बानवे परसेंट से ज़्यादा की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है। और अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात की जाए तो लगातार तेजी का माहौल आपको पहले ही इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। तो चार हज़ार नौ सौ पचपन परसेंट के रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर अभी तक देखने को मिले हैं जब से ये stock N S C B S E के अंदर लिस्ट हुआ है। तो उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर अब तक का जो आउटलुक दिखाई दे रहा है वो पॉजिटिव है। कि आउटलुक किस तरीके का देखने को मिल सकता है 2022 के लिए, तो करंट प्राइस लगभग छः सौ अट्ठानवे रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पे तीन रेंज देखने को मिल रही है, हाई रेंज, मीडियम रेंज और लो रेंज। तो हाई रेंज की बात करते हैं तो आठ सौ अट्ठाईस रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, यानी कि करंट प्राइस से लगभग अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और अगर मीडियम रेंज की बात करते हैं तो करंट प्राइस से थोड़ा ही नीचे दिखाई दे रहा है, लगभग छः सौ पचासी रुपये के आसपास ये स्टॉक हम लोग को जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और अगर किसी कारण से कोई भयंकर गिरावट हमें देखने को मिलती है तो चार सौ अठहत्तर रुपये तक भी आपको अपने आप को तैयार करके चलना है।
तो देखिए, खरीदारी करते वक्त सिर्फ एक ही बात दिमाग में रखनी है, वो ये है कि कम कम शेयर रखें और नीचे की तैयारी ओवरऑल करके चलनी है। अब देखिए, अगर यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेंड की बात की जाए तो देखिए लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। 2018 से लेकर 2021 तक की जो स्थिति है, कंपनी का revenue year on year basis पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सेम अगर प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट के अंदर भी कोई कमी नहीं दिखाई दे रही है। प्रॉफिट भी लगातार इस कंपनी का हम लोग को लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखा जाए तो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 2018 के बाद 19 में तेज़ी देखने को मिली, 20 में तेज़ी देखने को मिली, 2021 के अंदर भी ये हम लोग को तेज़ी दिखाई दे रहा है। तो कहने का मतलब है कि रेवेन्यू और ओवरऑल प्रॉफिट लगातार इस कंपनी का बढ़ रहा है। देखिए, अगर यहाँ पे प्रमोटर्स की बात की जाए तो 73.02% के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कोई चेंज नहीं दिखाई दे रहा है। पिछले वाले क्वार्टर की अपेक्षा अगर तुलना करते हैं तो इतनी ही होल्डिंग प्रमोटर्स की इस समय यहाँ पे देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले वाले क्वार्टर में लगभग 1.90% के आसपास होल्डिंग थी, इस बार ये बढ़कर 1.94% के आसपास हो चुकी है। इसी तरीके से अगर डीआईएस की बात करते हैं तो डीआईएस बिकवाली करते हुए नजर आए। पिछले वाले क्वार्टर में 3.77% के आसपास होल्डिंग थी और महज 0.11% के आसपास इनकी होल्डिंग यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब अगर बात करते हैं दोस्तों एफआईएस की, तो एफआईएस भी लिटिल बिट बिकवाली करते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले वाले क्वार्टर में लगभग 9.83% के आसपास होल्डिंग थी और अगर इस बार देखें तो 9.69% के आसपास हम लोग को यहाँ पे होल्डिंग देखने को मिल रही थी। इसी तरीके से अगर रिटेल पार्टिसिपेंट्स की बात करते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं, लगभग 15.24% के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो 11.47% के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही थी। तो महत्वपूर्ण हिस्सा है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स किसी भी कंपनी का। तो दोस्तों खरीदारी करते वक्त सिर्फ वही चीज़ जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई कि कम कम शेयर रखें और नीचे की तैयारी ओवरऑल करके चलनी है। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर कर लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर सके। Thank you so much for watching.